हे गाइस, देखो यहाँ पर आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने पूरे छः स्टॉक्स बताए हैं, सिक्स सिक्स स्टॉक्स बताए हैं विद टारगेट के साथ, विद स्टॉप लॉस के साथ, जो कि आपको काफ़ी अच्छा profit बुक करने में जो है हेल्प करेगा। तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटी के देखेंगे, देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, खरीदना ना खरीदना सेकेंडरी है, लेकिन पहले देख लेना, जान लेना प्राइमरी है। हो सकता है कि वो स्टॉक आपके पास हो और आप जल्दबाजी में बेच दो, है कि नहीं? तो इससे अच्छा है ना कि जो टारगेट दिया गया है, स्टॉप लॉस दिया गया है, उससे फॉलो करें, है कि नहीं? देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब कुछ बड़े लोग बोलते हैं ना तो भले ही आप इंप्लीमेंट करो या ना करो, लेकिन उस चीज़ को एक बार देख जरूर लेना चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं ना कि आपके हाथ से कुछ बड़ा चीज़ मिस हो जाए यहाँ पर। तो सबसे पहला जो स्टॉक्स यहाँ पर आपको बताया गया है वो है गोदरेज प्रॉपर्टी। देखो गोदरेज प्रॉपर्टी पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटी हो या भसीन जी हो या और भी बड़े-बड़े दिग्गज ग्लोबल इन्वेस्टर या बोल सकते हैं ब्रोकर वगैरह, ये सभी लोगों की जो है नज़र है, क्योंकि गोदरेज प्रॉपर्टी एक अच्छी कंपनी है। इस हिसाब से यहाँ पर जो आपको बताया गया टारगेट प्राइस पहले यहाँ पर समझ लेते हैं, देख सकते हैं टारगेट प्राइस आपको जो बताया जा रहा one thousand seven hundred ninety five rupees, मतलब वन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ के आसपास इसका टारगेट आपको बताया जा रहा है। लेकिन साथ साथ में स्टॉप लॉस बताया जा रहा है। देखो स्टॉप लॉस को फॉलो करोगे तो और अच्छा रहेगा। यहाँ पर बताया जा रहा है one thousand four hundred seventy rupees के आसपास है गोदरेज प्रॉपर्टीज़। लगभग ये company fast moving consumer good हो गया, एडवांस इंजीनियरिंग, होम अप्लायंस, ये सारी चीज़ें के ऊपर जो है ये कंपनी फोकस कर लेती है और इसका पोर्टफोलियो काफ़ी बड़ा है और भी सारी चीज़ों के लिए ये कंपनी काम करती है यहाँ पर। और लंबे समय में देखो ये कंपनी ने काफ़ी अच्छा ही रिटर्न दिया है। लंबे समय के लिए कोई भी स्टॉक्स अगर आप देखते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक्स आपको अच्छे रिटर्न ही निकाल के देते हैं लंबे समय में। हालांकि इसका देखो एक कंसोलिडेशन पीरियड था जो लगभग टू थाउजेंड टेन से टू थाउजेंड सिक्सटीन तक था। देख सकते हैं टू थाउजेंड टेन से टू थाउजेंड सिक्सटीन तक लगभग इस कंपनी ने ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास ही profit दिया था, जो कि खास नहीं था। उसके बाद इस कंपनी ने देखो चलना स्टार्ट किया, एक बार दो बार कई कई बार गिरावट भी हुआ, लेकिन अभी ये कंपनी profit में है। देखो कंपनी ज़्यादातर जो है केवल रियल स्टेट में काम करती है। रियल स्टेट में लगभग जो इसका फोर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ के आसपास Market कैप भी है और ये कंपनी जो है अब चलना स्टार्ट की है यहाँ पर। दूसरी जो कंपनी आपको बताई जा रही है ग्रीनवेल नॉर्टन, ये कंपनी में लगभग मल्टी बैगर है, काफ़ी अच्छा इसने भी रिटर्न दे रखा है। सबसे पहले इसका टारगेट प्राइस देख लेते हैं, लगभग one thousand four hundred ninety five rupees के आसपास आपको बताया जा रहा है, पंद्रह सौ रुपये के आसपास, और one thousand one ninety rupees के आसपास जो ये कंपनी का आपको स्टॉप लॉस आपको बताया जा रहा है। तो प्लीज़ स्टॉप लॉस को ज़रूर फॉलो करें अगर आप स्टॉक Market में हो तो। ग्रीन वेल नॉर्टन यहाँ पर देखोगे तो ये कंपनी बिल्कुल डेट फ्री है, कोई टेंशन की बात नहीं देखने को मिलेगी। पंद्रह हज़ार से ज़्यादा जो है इस कंपनी का Market कैप देखने को मिल रहा है, मतलब कंपनी छोटी नहीं बड़ी है और लंबे समय में इस कंपनी ने भी काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। देखो लंबे समय में इस कंपनी ने भी अच्छा खासा ही रिटर्न देते हुए नजर आया है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। देखो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपको बोलूँगा कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में केवल ट्रेडिंग करने के लिए सही है, इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हो तो मैं आपको सीधा सजेशन दूंगा नहीं। पहली बात तो बैंक है, दूसरी बात तो सरकार के अंडर में आती है, तो ये दोनों चीज़ें हैं ना एकदम मैं आपको बोलूँगा बिजनेस के खिलाफ है, बिजनेस नेचर के खिलाफ है, ये दोनों चीज़ें से दूर रहना चाहिए। मैं आपको बोलूँगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ये जो लोगों को सर्विस प्रोवाइड करती है सही है, लेकिन इसका जो मैनेजमेंट है ना उतना खास नहीं है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि खास नहीं है। इससे अच्छे अच्छे आपको मैनेजमेंट वाले आपको कंपनी देखने को मिल जाएंगे। अगर यहाँ पर अगर आप फिजिकली अगर आप एक अकाउंट भी ओपन करने के लिए चले जाओ तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लेते हैं। अगर कहीं और दूसरे बैंक में अगर आप चले जाओ, कोटक में या एच डी एफ सी में, तो वो वहाँ पर दावा करते हैं भाई मैं आपका अकाउंट पाँच मिनट में खोल दूंगा। तो इसमें उसमें यही फ़र्क है कि इसका अगर आप देखो तो पचास हज़ार से भी ज़्यादा एटीएम है ऑल ओवर इंडिया में, और लगभग एच डी एफ सी का जो एटीएम है लगभग सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास है। सोच लो इसके ब्रांचेस भी एस बी आई के बहुत ज़्यादा हैं और इसके एच डी एफ सी का बहुत कम है। लेकिन अगर profit की बात करते हो तो लगभग एस बी आई ने लगभग दो हज़ार परसेंट का ही रिटर्न दिया है, और एच डी एफ सी की बात करें तो भाई कम से कम थर्टी फोर्टी थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दिया, आप सोच सकते हो। तो मैं आपको बोलूँगा कि एस बी आई को टेम्प्रेरी, एज ए टेम्प्रेरी आप ले सकते हो, टारगेट अचीव होने के बाद आप निकल सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं रहेगी एस बी आई। उसके बाद देख सकते हैं पी एन सी इंफ्रा, देखो ये स्टॉक चल नहीं रही थी लेकिन अब ये चलना स्टार्ट हुआ है यहाँ पर, अब ये कंपनी चलना स्टार्ट हुआ है यहाँ पर, जो पी एन सी इंफ्राटेक कंपनी है। ये सारी चीज़ों को कौन बता रहा है? आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने आपको रिकमेंड किया है। याद रखो आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने यहाँ पर आपको रिकमेंड किया है, जहाँ पर आपको बताया जरा टारगेट प्राइस देख सकते हैं three eighty five rupees पर शेयर के हिसाब से, और यहाँ पर स्टॉप लॉस बताया गया है थ्री हंड्रेड टू रुपीज़ के हिसाब से। तो ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है ये क्या करती है, लगभग ये एयरपोर्ट, रनवे, ब्रिज वगैरह बनाती है और हाईवे वगैरह बनाती है और भी ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट वगैरह, ये सारा काम ये कंपनी करती है। तो ये अभी बिल्कुल मैं आपको बोलूँगा बहुत पुरानी कंपनी तो नहीं है, लेकिन फिर भी आप देख सकते हो लगभग ये कंपनी आई है 2015 में, और इसने कुछ खास रिटर्न तो नहीं दिया है पिछले पाँच सालों में, आ, कुछ खास रिटर्न नहीं है, लेकिन फिर भी कंपनी का एक टारगेट बताया जा रहा है। तो आप ट्रेडिंग पर्पज़ के लिए आप ऐसी कंपनी में अगर आप चाहो तो लेके निकल सकते हैं यहाँ से। और इस कंपनी में लगभग बड़े-बड़े लोगों ने अपनी हिस्सेदारी खरीद रखी है, जैसे प्रमोटर्स के पास 56% जो कि काफ़ी है। फॉरेन वालों के पास देख सकते हैं 9%, पहले 6% था, अभी लगभग 9 से 10% कर लिया गया। डोमेस्टिक वालों के पास देखो पहले 21% था, अभी देख सकते हैं लगभग 29% के आसपास कर लिया गया। पब्लिक के पास देखो बेचारे के पास पहले 15% था, अभी लगभग देख सकते हैं केवल 5% ही पब्लिक को देखा गया। आप सोच सकते हो पब्लिक से माल खरीदा जा रहा है, ना कि पब्लिक को माल बेचा जा रहा है। अगर पब्लिक से माल खरीदा, पब्लिक को माल अगर बेचा जाता तो सोच सकते थे कि कोई तकलीफ वाली बात है, क्योंकि अगर देखो कंपनी लॉस में चल रही है, इन केस अगर कोई बड़ा प्रॉब्लम है ना तो सारा माल पब्लिक को बेच दिया जाता है, लेकिन अगर अच्छा है ना तो फिर पब्लिक को नहीं दिया जाता, पब्लिक से उल्टा खरीद लिया जाता है। तो देख सकते हैं कंपनी का टारगेट भी आपको बताया गया है, ये आपको बताया गया है ट्रेडिंग पर्पस के साथ। लास्ट के दो कंपनी बचते हैं यहाँ पर देख सकते हैं, एक है इंडिगो। इंडिगो देख लो, जे जेट एयरवे अभी तो कुछ खास नहीं है ये सारी कंपनी, लेकिन फिर भी अगर हम देखना चाहते हो यहाँ पर तो इंडिगो, इंडिगो देखो एक अच्छी कंपनी बड़ी है, लेकिन फिर भी ऐसी कंपनी ज़्यादा प्रॉफिटेबल अभी तक साबित नहीं हुई है। तो मैं बोलूँगा एकदम ना के बराबर पैसा लगाएं और इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिर भी मैं आपको बोलूँगा एक बार सोच लो, प्रॉफिटेबल बिजनेस अभी तक साबित नहीं हुआ है। हालांकि फिर भी देख सकते हैं ट्रेडिंग के हिसाब से आपको बताया जा रहा है। यहाँ पर टारगेट प्राइस दो हज़ार चालीस रुपये है और यहाँ पर देख सकते हो आपको जो बताया जा रहा है स्टॉप लॉस रिकमेंडेड, जो रिकमेंडेशन किया गया है eight one thousand seven hundred five rupees के आसपास। हालांकि अगर आप देखोगे तो लगभग जो गवर्नमेंट है बहुत सारे ऐसे डोमेस्टिक फ्लाइट से, डोमेस्टिक से लेकर इंटरनेशनल फ्लाइट जो है बहुत ज़्यादा जो है ये अलाउ कर रही है, लगभग थर्टी से फोर्टी ये फ़्लाइट वगैरह है। अब एक दो नहीं करती, मतलब काफ़ी ज़्यादा भारी मात्रा में होती है, क्योंकि सोच सकते हो मतलब फॉरेन कंट्री से कितने लोग आएंगे कितने लोग जाएंगे, बहुत बड़ी चीज़ होती है भाई, है कि नहीं है यहाँ पर। उसका बाद होता है सफारी इंडस्ट्री। ये कंपनी भी एक मल्टीबैगर स्टॉक्स के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर इसका जो टारगेट प्राइस आपको बताया जा रहा नौ सौ सत्तर रुपये का है। स्टॉप लॉस आपको बताया गया है सेवन फोर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास है। देखो सफारी जो है बहुत पुरानी कंपनी नहीं, बहुत नई कंपनी है। हार्ड एंड सॉफ्ट लगेज के लिए कंपनी काम करती है। लगभग दो सात दो चार हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी का Market कैप है और बिल्कुल आपको वर्चुअली डेट फ्री देखने को मिला। हालांकि बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी भी खरीद रखी है, तो मैं आपको बोलूँगा एक बार देख लो। और अगर इसमें से कोई भी स्टॉक्स आपके पास है और अगर आपने ये सोचा है लंबे समय के लिए, तो मैं आपको बोलूँगा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको ट्रेडिंग पर्पस के हिसाब से बताया गया। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। कोई टेंशन की बात नहीं है। जो चार्जेस वगैरह होते हैं बहुत छोटे होते हैं भाई। डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री ही है, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। एंजल अब एंजल वन बन चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकर्स आपको देखने को मिलता है। देखो मेरे हिसाब से आपको अनजान जगह पर डीमेट अकाउंट ओपन नहीं करना चाहिए, नहीं तो कारी ब्रोकर्स जैसे लोग आपका पैसा और डीमेट अकाउंट लेके कभी भी भाग सकते हैं, जैसे कि लास्ट टाइम किया गया था। इसलिए ऐसे जगह डीमेट अकाउंट ओपन करें जहां पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ रहे, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो एंजल। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ पर आप जाके डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं बहुत आराम से।